हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप देख रहे हैं Bajrang Beej Bhandar यूट्यूब चैनल। और इस समय खरीफ सीजन का समय चल रहा है, जून का महीना चल रहा है और इस समय धान की फसल लगाई जाती है। तो जब भी किसान भाई धान की फसल लगाते हैं तो धान की फसल में दो मुख्य रोग लगते हैं। पहला जो कि ब्लास्ट लगता है, जिसको हम झोंका रोग भी बोलते हैं, जिसको हम गर्दन तोड़ रोग भी बोलते हैं। दूसरा एक बीएलबी रोग लगता है, जिसको हम बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट बोलते हैं। ये रोग हमारे धान की फसल में ज़्यादातर देखने को मिलते हैं और इन रोगों की वजह से किसान भाई काफ़ी परेशान रहते हैं और धान की फसल में काफ़ी कम पैदावार देखने को मिलती है। इसकी समस्या का समाधान करने के लिए आईएआर के वैज्ञानिकों ने दो वैरायटी मुख्य रूप से विकसित की हैं। पहली जो कि PB 1847 है और दूसरी जो कि PB 1692 है। तो ये दो वैरायटी आईएआर के वैज्ञानिकों ने विकसित की हैं। तो इन वैरायटियों में क्या-क्या विशेषताएं हैं, इनकी कितनी पैदावार होती है, ये कितने दिनों में पककर तैयार हो जाती है, इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेती संबंधित नई नई जानकारी आपको यहाँ से मिलती रहे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। और इस वीडियो में जो भी हम आपको जानकारी दे रहे हैं, इसमें ना तुम किसी भी कंपनी का प्रचार कर रहे हैं और ना ही किसी प्रोडक्ट का प्रचार कर रहे हैं। एक एजुकेशन पर्पज के हिसाब से वीडियो बना रहे हैं, जिससे कि आप लोगों को एक सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो बने रहना वीडियो के एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया है कि धान की फसल में दो मुख्य रोग लगते हैं। पहला जो कि ब्लास्ट, जिसको हम गर्दन तोड़ रोग भी बोलते हैं, नेक ब्लास्ट भी रोग बोलते हैं, और दूसरा जो कि बीएलबी, जिसको हम बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट भी बोलते हैं। ये दो मुख्य रोग लगते हैं धान की फसल में। इसकी वजह से काफ़ी नुकसान किसानों को होता है। तो इसकी समस्या का समाधान करने के लिए आईएआर के वैज्ञानिकों ने दो वैरायटियां विकसित की हैं। उनमें जो पहली वैरायटी है जो कि PB 1847 है, जिसको हम पूसा बासमती 1847 भी बोल सकते हैं। ये वैरायटी PB 1509 को सुधार कर बनाई गई है। PB 1509 में ब्लास्ट और बीएलबी दोनों रोग देखने को मिलते थे और इसकी वजह से काफ़ी कम पैदावार होती थी। तो उसी को सुधार कर PB 1847 variety बनाई गई है। ये वैरायटी ऐसी है कि इसमें कम पानी की आवश्यकता पड़ती है, कम लागत लगती है। कम लागत इसलिए लगती है क्योंकि इसमें नेक ब्लास्ट और बीएलबी रोग देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलता है। और जब रोग नहीं हमारी फसल में लगते हैं तो हम दवाइयों का छिड़काव नहीं करते हैं, जिससे कि इसमें लागत कम आती है और कम समय में ये पककर तैयार हो जाती है और कम पानी भी ये चाहती है। इस वैरायटी में रोगों के प्रति लड़ने की क्षमता भी होती है और ये भरपूर पैदावार भी देती है। इस वैरायटी की फसल अवधि लगभग 120 से 125 दिन होती है। ये वैरायटी PB 1509 variety की अपेक्षा लगभग 5 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से पैदावार ये अधिक देती है। इसके बाद एक दूसरी वैरायटी है जो कि PB 1692 है। इसको भी हम पूसा बासमती सोलह बानवे के नाम से भी जानते हैं। इस वैरायटी की फसल अवधि 110 से 115 दिन की होती है। ये वैरायटी भी जल्दी परिपक्व हो जाती है। इस वैरायटी में एक विशेषता है कि इस वैरायटी में जो नेक ब्लास्ट होता है, जिसको हम ब्लास्ट या झोंका रोग बोलते हैं, ये रोग इसमें नहीं आता है। और इसमें जो बीएलबी रोग है, जिसको हम बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट बोलते हैं, ये रोग इस वैरायटी में देखने को मिलता है। लेकिन जो गर्दन तोड़ बीमारी है, जो नेक ब्लास्ट है, ये रोग देखने को नहीं मिलता है। तो ये दो वैरायटियां विकसित की हैं जो कि आईएआर के वैज्ञानिकों ने विकसित की हैं। पहली PB 1847 और दूसरी PB 1692। ये दोनों वैरायटी काफ़ी अच्छी हैं और इन वैरायटियों को आप यदि धान की फसल लगा रहे हैं तो आप लगा सकते हैं। बात करें इन वैरायटियों को हम किन किन राज्यों में लगा सकते हैं, तो इन वैरायटियों को आप भारत के सभी राज्यों में लगा सकते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, सभी राज्यों में आप इन वैरायटियों को लगा सकते हैं। और यदि आप इनको लगा रहे हैं तो आप सभी प्रकार की मिट्टियों जैसे चिकनी मिट्टी, दोमट मिट्टी, हल्की दोमट मिट्टी, हल्की चिकनी मिट्टी, इन सभी प्रकार की मिट्टियों में आप इन दोनों वैरायटियों की खेती कर सकते हैं। काफ़ी सफलतापूर्वक इन वैरायटियों की खेती होती है। तो ये रही PB 1847 और PB 1692 variety से संबंधित जानकारी। तो आप देखते रहिए Bajrang Beej Bhandar यूट्यूब चैनल और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान, जय किसान।